Welcome back to our class. आज की हमारी क्लास है Reasoning की। Reasoning में हमारा जो टॉपिक है हमारा वो है डायरेक्शन का, यानी कि दिशा। अब इसमें किस किस टाइप के क्वेश्चन आने हैं, इसमें दो तीन टाइप के ही क्वेश्चन होते हैं। जनरली जो सबसे फेमस क्वेश्चन है जो आता है कि आ, वो अपने स्टार्टिंग पॉइंट से कितनी दूरी पर है। अब उसका मैं क्वेश्चन बताऊंगी कि कैसे कैसे होता है। उससे पहले डायरेक्शन के क्वेश्चन करने से पहले आपको कुछ बातें समझनी ज़रूरी हैं कि कौन कौन सी दिशाएं हमारे होती हैं। तो ये तो सबको ही पता होता है कि चार डायरेक्शन होती है, चार दिशाएं होती हैं, पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। तो इस साइड जहाँ से सूरज निकलता है, आपको एक छाया वाला क्वेश्चन भी देखना है। तो जहाँ से हमारा सूरज निकलता है वो होती है हमारी पूरब, ईस्ट। फिर इसके लेफ्ट हैंड साइड में ये लेफ्ट है और इधर है हमारा राइट, यानी कि जो क्लॉकवाइज अगर घड़ी की दिशा में देखें तो क्लॉकवाइज राइट, राइट में हो गया दक्षिण और एंटी क्लॉकवाइज लेफ्ट में हो गया आपका उत्तर। या अब सिंपली जिसको हम लोगों को वैसे पता ही होता है, बट ये लेफ्ट और राइट भी आपको ध्यान रखना है। ये छाया वाले क्वेश्चन में आपको ध्यान आए, इसमें आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे हो गया उत्तर ऊपर को, फिर ये हो गया साउथ दक्षिण, वेस्ट। ये तो हो गई डायरेक्शन। उसके बाद आती है कुछ सब डायरेक्शन। सब डायरेक्शन में आप यहाँ पे देख रहे होंगे एक है नॉर्थ ईस्ट, जो कि नॉर्थ और ईस्ट के बीच में पड़ेगी, उत्तर पूर्व। ये हो गया उत्तर पूर्व, नॉर्थ ईस्ट। फिर नॉर्थ और वेस्ट के बीच में जो पड़ेगी उत्तर और पश्चिम के, उत्तर पश्चिम। साउथ एंड वेस्ट के बीच में पड़ेगी साउथ वेस्ट, और साउथ और ईस्ट के बीच में जो पड़ेगी वो पड़ेगी आपकी दक्षिण पूर्व या साउथ ईस्ट। अब इससे रिलेटेड किस किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे exam में वो वन बाय वन हम देखते हैं। अब देखिए पहला क्वेश्चन है वो इस डायग्राम से ही उसे आप सॉल्व कर लेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है, if south east becomes north, north east becomes west and so on, what will west become. यदि आपका उत्तर सॉरी दक्षिण पूर्व बन जाता है आपका उत्तर, दक्षिण पूर्व बन जाता है उत्तर और नॉर्थ ईस्ट, और उत्तर पूर्व आपका बनता है पश्चिम, और इसी तरीके से ये चलता रहता है। तो लास्ट में आपका पश्चिम क्या बन जाएगा। देखिए सबसे पहले बोला हुआ है कि साउथ ईस्ट, दक्षिण पूर्व बन रहा है आपका नॉर्थ उत्तर, और नॉर्थ ईस्ट उत्तर पूर्व बन रहा है आपका पश्चिम। तो आपको फिर पूछा हुआ है कि पश्चिम क्या बन जाएगा। देखिए इस डायरेक्शन में आप देखेंगे कि साउथ ईस्ट क्या बना है, ये है आपका साउथ ईस्ट, ये बन गया है आपका नॉर्थ, नॉर्थ ये है, यानी कि बीच की दो डायरेक्शन छूट गई हैं।
कि इसकी जगह क्या आ रहा है आपका, मतलब साउथ ईस्ट आ रहा है, ये घूम रहा है इस तरीके से। और फिर बोला है कि north east becomes west. North east कहाँ पे आपका ये है north east, north east becomes west. फिर से उसने दो डायरेक्शन छोड़ दी यहाँ की बीच की और ये बन गया है वेस्ट। तो ये चीज़ आपके दिमाग में आ गई होंगी कि बीच की दो डायरेक्शन छूट जा रही है। सिंपली इस क्वेश्चन में ये बोलना चाह रहा है। अब पूछा हुआ है कि वेस्ट क्या बन जाएगा, यानी कि पश्चिम क्या बनेगा। तो पश्चिम भी आपको लगा देना है कि बीच की दो डायरेक्शन छूट जाएंगी, तो पश्चिम क्या बन जाएगा आपका, दक्षिण पूर्व या साउथ ईस्ट। इजी क्वेश्चन है, बट उसके लिए आपको बस ये एक जो डायरेक्शन का डायग्राम है ये आना चाहिए। अब इसकी जगह क्वेश्चन में कुछ भी चेंज हो सकता है, साउथ ईस्ट की जगह आपका साउथ हो सकता था, यहाँ पे चेंज होके कुछ और हो सकता था, बट जब तक आपको ये डायरेक्शन का नॉलेज नहीं होगा आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे और ये क्वेश्चन exam में पूछा जाता है। तो इसका आंसर क्या था कि वेस्ट क्या बनेगा, वेस्ट दो डायरेक्शन छूट जाएंगे बीच के, वेस्ट बन जाएगा आपका साउथ ईस्ट। तो इसी तरीके से आपको अपने लिए क्वेश्चन खुद फॉर्म करने हैं, आप आगे अपने लिए और तरीके के भी क्वेश्चन बना सकते हैं इस, जो इस इस चार्ट से आपके बन सके। अब जो सबसे फेमस क्वेश्चन है, जो सबसे ज़्यादा आता है exam में, वो यही क्वेश्चन है कि अब मैं इसको बताती हूँ इसको करना क्या है। सबसे पहले इसमें क्वेश्चन में है कि Raju walks 80 metre towards south, then turns to the right and starts walking straight till he completes another 80 meter. Then again turning to his left, he walks for 60 meter. He, he then turns to his left and walks for 80 meter. How far is he from his initial position? Last 2015 में भी कुछ इसी टाइप का क्वेश्चन था। अब इसमें है कि राजू 80 मीटर जाता है दक्षिण की ओर, राजू दक्षिण की ओर 80 मीटर जाता है, उसके बाद वह अपने दाएं मुड़ जाता है और चलना स्टार्ट करता है, सीधा चलना स्टार्ट करता है जब तक कि वह अन-, अ-, अगले 80 मीटर ना चले। सिंपली राजू दक्षिण की तरफ 80 मीटर जाता है और फिर अपने दाएं मुड़ता है और फिर 80 मीटर चलता है, फिर, फिर से वो मुड़ता है अपने बाएं और फिर चलता है 60। पहले वो दक्षिण की तरफ गया, उसके बाद अपने दाएं मुड़ा और 80 मीटर चला, फिर वहाँ से दाएं मुड़ने के बाद वो फिर से बा-, लेफ्ट बाएं मुड़ा और 60 मीटर चला, फिर उसके बाद वो फिर से अपने बाएं मुड़ा और फिर 80 मीटर चला। आपको बस ये दाएं बाएं ध्यान रखना है, बाकी इस क्वेश्चन में कुछ इतना टफ नहीं होता, बहुत इजी क्वेश्चन होते हैं। अब यह है कि रा-, राजू अपनी शुरू प्रारंभिक अवस्था से कितनी दूरी पर होगा। अब देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करना है।
अब देखिए राजू की कोई स्टार्टिंग पोजीशन ले लीजिए, यहाँ पे बाय द वे ए है जहाँ पे राजू पहले खड़ा है। यहाँ से वो चला, सबसे पहले वो चला है साउथ की तरफ, तो साउथ हमें पता है नीचे की तरफ होता है, तो यहाँ पे से वो चल चुका है 80 मीटर। अब वो मुड़ा अपने आ, उसके बाद वो मुड़ा है अपने दाएँ। तो देखिए एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, अगर मैं नॉर्थ की तरफ खड़ी हूँ तो ये हो गया मेरा लेफ्ट और ये हो गया मेरा राइट। तो अगर मैं साउथ की तरफ खड़ी हूँ तो ये उल्टा हो जाता है, ये अपने को खुद खड़ा होकर के अपने मुंह उधर की तरफ को करके भी आप देख सकते हैं। इधर हो गया मेरा राइट और इधर हो गया मेरा लेफ्ट। अब वो राइट मुड़ा, इस साइड को मुड़ गया और इधर भी वो कितना चला है, फिर से वापस वो चला 80 मीटर, तो ये भी वो 80 चल गया। फिर वो यहाँ पे पहुँच गया और उसका डायरेक्शन इधर को है, यानी कि उसकी वेस्ट की तरफ को डायरेक्शन है। अब आगे उसके बाद क्या करा उसने, फिर से वो मुड़ा, अगेन वो मुड़ा अपने लेफ्ट में। अभी पहले तो राइट मुड़ा था, अब वो लेफ्ट में मुड़ा, यानी कि बाएं मुड़ा। अब अगर मैं इधर को देख रही हूँ तो मेरा बायां किधर है, इस साइड को है, और वो इस साइड मुड़ के चलने लग गया और वो चला 60 मीटर। यानी कि यहाँ से अगर राजू ने स्टार्ट किया था तो पहले वो 80 चढ़ा, फिर राइट मुड़ा, फिर 80 चला, फिर यहाँ से लेफ्ट मुड़ा और लेफ्ट के बाद वो चला 60। अब उसके बाद क्या करा उसने, फिर से वो मुड़ा लेफ्ट। अब देखिए यहाँ से मेरा मुंह अगर साउथ की तरफ है तो मेरा लेफ्ट किधर होगा, इस साइड को होगा। वो मुड़ गया इधर और इधर फिर से चला वो 80 मीटर। अब पूछा हुआ है कि यहाँ पे उसने अपनी जो यात्रा है वो ख़त्म कर दी है कि राजू अपने प्रारंभिक स्थिति से कितनी दूरी पे है। अब पहले वो ए पे था, अब लास्ट में अगर उसने यहाँ पे ख़त्म करी, इसे मैंने बी मान लिया। अब देखिए इसमें क्या होता है, देखिए पहले 80 चला है, यहाँ बीच की जगह आपको खाली दिख रही है, नहीं तो आप सीधा ये 80 चला है और यहाँ पे जितना होगा प्लस ऐड करके ए से बी की दूरी निकाल लेंगे। देखिए ये बनता है आपका, जो यहाँ पे मैं जिसके ऊपर पेन चला रही हूँ, ये बनता है आपका या तो वर्ग बनेगा या आयत बनेगा। इस कंडीशन में आयत बन रहा है जिसे बोलते हैं रेक्टेंगल। तो आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, यानी कि 80 इसकी है तो 80 इसकी भी है, तो 60 ये है तो ये भी आपका 60 होगा। यानी कि पहले राजू यहाँ से यहाँ से 80 चला और फिर ये चला है वो 60, तो कितना हो गया 80 और 60 आपका हो जाएगा 140। तो राजू की प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति तक के बीच की दूरी कितनी हो गई, 140 मीटर। आपको उसको ऐसे नहीं निकालना कि 80 ये चला, फिर 80 ये चला, फिर 60 ये चला और फिर 80 चला और आपने सबको जोड़ दिया। नहीं, हमें न्यूनतम दूरी निकालनी होती है जो कि डिस्प्लेसमेंट या विस्थापन भी जिसे हम बोलते हैं। तो पहले यहाँ पे था और अब यहाँ पे है, तो उसके बीच की दूरी कितनी हो गई है, 80 प्लस 60 जो कि हो गई 140। इसी तरीके का एक क्वेश्चन बनता है, मैं आपको यहीं पे बता देती हूँ कि कोई व्यक्ति खड़ा है, बाय द वे वो चला आपका ईस्ट सॉरी उत्तर दिशा में, आ, अगर मैंने वो चला दिया चार किलोमीटर या चार मीटर। उसके बाद उत्तर से वो मुड़ गया आपका लेफ्ट में, लेफ्ट यानी इस साइड मुड़ा और फिर मुड़ा वो वो चला तीन मीटर। आप इसे क्वेश्चन को नोट कर सकते हैं कि कोई व्यक्ति अपनी उत्तर दिशा में या नॉर्थ डायरेक्शन में चार चार किलोमीटर चलता है, उसके बाद वो लेफ्ट मुड़ता है और फिर चलता है वो तीन मीटर लेफ्ट यानी बायां मुड़ता है और तीन मीटर चलता है। तो अब उसकी प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। तो इस कंडीशन में आप क्या करते हैं, ऐसे नहीं कि चार प्लस तीन कर देंगे, उसकी प्रारंभिक स्थिति ये है, इसे मैंने ए मान लिया और इसे बी मान लिया और अंतिम स्थिति उसकी बी है, तो इनके बीच की दूरी होती है ये ए और बी को, ये बनता है आपका समकोण त्रिभुज, राइट एंगल ट्रायंगल, और इसमें लगती है पाइथागोरस प्रमेय। पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है, कर्ण का स्क्वायर यानी कि हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल्स टू लंब का स्क्वायर परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, यानी कि यहाँ पे जो है ए बी का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। चार का स्क्वायर लंब होता है जहाँ पे 90 डिग्री का कोण बन रहा होता है और आधार होता है या बेस होता है जहाँ पे ट्रायंगल जिस पे खड़ा होता है, तो इस पे खड़ा है चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर। चार का स्क्वायर होता है आपका ए बी का स्क्वायर, मैंने फिर से लिख दिया, चार का स्क्वायर हो गया सोलह और तीन का स्क्वायर हो गया नौ, तो ये हो जाएगा पच्चीस। ए बी हमें ए बी ज्ञात करना है, लेकिन यहाँ पे ए बी का स्क्वायर है, जब इधर स्क्वायर होता तो इस साइड जाके वो अंडर रूट हो जाता है, वर्गमूल हो जाता है, तो पच्चीस का वर्गमूल होता है पाँच, तो उसकी प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति के बीच की दूरी कितनी हो गई है, पाँच किलोमीटर। इसी तरीके के आपके पास क्वेश्चन आएंगे, या तो फिर त्रिभुज से रिलेटेड आता है ट्रायंगल से, या फिर उसने कितनी दूरी चली है उस टाइप का क्वेश्चन आता है। तो ये क्वेश्चन नंबर टू भी हो गया आपका। अब क्वेश्चन नंबर थ्री भी सेम उसी तरीके का ही है जैसा अभी हमने टू करा था कि Sandeep walks sixty metre to the east, Sandeep पूर्व की तरफ साठ मीटर चला, then he turns left and walks for fifty metre, इसके बाद वो बाएं मुड़ा और पचास मीटर चला, then he turns right and went seventy metre, फिर उसके बाद वो दाएं मुड़ दाएं मुड़ा और फिर चला सत्तर metre, then he turns right again, फिर से वो दाएं मुड़ा और पचास मीटर चला। तो how far Sandeep from the starting point, तो संदीप स्टार्टिंग पॉइंट से कितनी दूरी पर है। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, हमने कोई पोजीशन ले ली, स्टार्टिंग पॉइंट ए ले लिया बाय the way Sandeep का। अब ईस्ट में चला है, पूरब की तरफ चला है, तो पूरब हमारा इधर को होता है, कितना चला सिक्सटी मीटर, सिक्सटी मीटर चल गया संदीप। अब उसके बाद वो फिर से मुड़ा है अपने लेफ्ट की तरफ, तो जब मैं इधर की तरफ मुंह करके रखूंगी पूरब की तरफ, तो मेरा लेफ्ट होगा ये, यानी कि नॉर्थ की जो डायरेक्शन होती है। तो आप खुद भी उधर को खड़े होकर अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो exam में आप अपना मुंह उधर की तरफ कर सकते हैं। जनरली ऐसे ही करके कंफ्यूजन दूर किया जाता है, नहीं तो एकदम से उतर जाता है कि कौन सा लेफ्ट होगा और कौन सा राइट। तो आपने ईस्ट की तरफ मुंह करा और फिर देखा कि मेरा लेफ्ट कौन सा है। आपको बस ये ध्यान रखना है कि इधर ईस्ट है और इधर वेस्ट है, या इधर नॉर्थ है और इधर साउथ है। फिर आप उस डायरेक्शन में थोड़ा सा मुँह करके अपना लेफ्ट और राइट निकाल सकते हैं। तो देखिए संदीप ने स्टार्ट किया ईस्ट की तरफ सिक्सटी, अब वो लेफ्ट मुड़ा है, लेफ्ट मेरा हो गया इधर को, और फिर क्या कितना चला वो, आ, पहले सिक्सटी चला था, फिर इधर चला वो अपना फिफ्टी लेफ्ट मुड़ के, फिर लेफ्ट से वो फिर राइट मुड़ा। तो जब मैंने इधर को मेरा मुंह है, ये साइड यहाँ पे मैं खड़ी हूँ, अब मैं इसका राइट देखूँ तो राइट होगा मेरा फिर इधर, फिर चला वो इधर से सेवेंटी, और यहाँ से वो अगर मेरा फिर इधर को मुँह है तो इधर से मेरा राइट देखा जाए तो मेरा राइट फिर ये है, फिर वो चला फिफ्टी और यहाँ पे पहुँच के उसने अपनी यात्रा ख़त्म कर दी, जहाँ पे हो गया मैंने बी पॉइंट मान लिया बी। तो अब उसकी दूरी कितनी है स्टार्टिंग पॉइंट से, तो उसकी दूरी ए और बी, ए बी ज्ञात करना है, यहाँ से यहाँ तक तो सिक्सटी पता है, ये जो बीच का है जो मैंने डॉटेड किया है ये हमें नहीं पता है, लेकिन ये हम आराम से नि-, निकाल सकते हैं क्योंकि ये बन रहा है हमारा रेक्टेंगल, आयत बन रहा है जिसके आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं। ये पचास हो गया, ये भी पचास हो गया, ये सत्तर हो गया तो ये भी सत्तर हो गया। तो अब स्टार्टिंग पॉइंट से उसकी दूरी कितनी हो गई, सिक्सटी प्लस सेवेंटी यानी कि वन थर्टी मीटर या किलोमीटर जितना भी वो चला है। तो एक सौ तीस मीटर उसकी प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति तक की दूरी हो गई है। अब एक क्वेश्चन बनता है आपका शैडो का, यानी कि परछाई का। परछाई के केस में दो केस होते हैं, एक होता है सूर्य, सूर्योदय सनराइज वाला और दूसरा होता है सनसेट सूर्यास्त का। अब इस चीज में आपको दो चीजें ध्यान रखनी है कि सूर्योदय में आपका पूरा जो सन की स्थिति होती है वो ईस्ट में होती है और सूर्यास्त में आपकी सन की स्थिति होती है वो वेस्ट में होती है। तो आपको खुद ही वो वहाँ पे क्वेश्चन में नहीं दिया रहेगा, आपको खुद से याद रखना है कि उस टाइम सनराइज के टाइम पे सूरज ईस्ट में होता है और सनसेट में आपका वेस्ट होता है। तो अब जिसकी भी छाया बन रही होगी, अगर वो लेफ्ट में बोलेगा कि उसकी छाया लेफ्ट में बनी है, किसी आदमी की बन रही है, पोल की बन रही है या किसी की भी बन रही है कि उसकी छाया लेफ्ट में हो रही है, अगर मैं सनराइज की बात कर रही हूँ, सूर्योदय की बात कर रही हूँ कि छाया लेफ्ट में हो रही है, तो वो चीज़ कहाँ होगी, सूरज के लेफ्ट में होगी। आपको सिंपली ध्यान रखना है कि सन का लेफ्ट निकाल देना है, और राइट में बन रही है तो वो चीज़ होगी सन के राइट में, तो सन का राइट इधर होगा यानी कि साउथ वाले डायरेक्शन में होगा। तो यही चीज़ लॉजिक आपको ध्यान रखना है। और वेस्ट की अगर सनसेट की बात करें तो आपको वेस्ट का निकालना पड़ेगा, अगर वेस्ट का राइट और वेस्ट का लेफ्ट। बस आपको सनराइज और सनसेट दो चीज़ें ध्यान रखनी है। और जिधर भी जो जिस भी चीज़ की छाया बन रही है और जिस जिधर बन रही है लेफ्ट या राइट, तो आपको सूरज का लेफ्ट और राइट निकालना, बस ये देखना कि उस टाइम पे सूरज कहाँ होगा, ईस्ट या वेस्ट में। अब जैसे इस क्वेश्चन में है तो यहाँ पे सनराइज की बात है, तो इस क्वेश्चन में सूरज होगा वो ईस्ट में होगा, तो हमें सूरज का लेफ्ट और राइट निकालना पड़ेगा। तो पहले हम देखते हैं वन मॉर्निंग आफ्टर सनराइज, सूर्य सूर्योदय के पश्चात किसी सुबह Amrit was standing facing a pole. Amrit किसी खंबे को, अमृत खड़ा हुआ है, उसने उसका जो मुंह है वो खंबे की तरफ है, किसी वो फेस कर रहा है किसी खंबे को। The shadow of the pole was forming on the left side. ठीक है, अब छाया किसकी बन रही है, क्या पता है पोल की जगह कोई दूसरा अमृत का दोस्त भी हो सकता था, यहाँ पे पोल वर्ड है। ठीक है, तो जो खंबे की छाया बन रही है वो लेफ्ट साइड बन रही है। तो अब आपको समझ में आ गया कि किसका लेफ्ट निकालना हमें, सूरज का लेफ्ट यानी कि ईस्ट का लेफ्ट। अभी सनराइज की बात हो रही है, ईस्ट का लेफ्ट कहाँ होता है, इधर को होता है। तो खंबा कहाँ पे होगा, उत्तर में होगा। अमृत और खंबा यहाँ इस तरीके से, अमृत यहाँ पे खड़ा है खंबे की तरफ मुंह करके और यहाँ पे खंबा है, यानी कि उत्तर में खंबा है अमृत का। तो पूछा हुआ है कि which direction Amrit was facing, कि अमृत ने कौन सी डायरेक्शन को अमृत फेस कर रहा है, यानी कि खंबा किधर है, क्योंकि अमृत जो फेस कर रहा है वो खंबे को कर रहा है, तो खंबा किधर है, खंबे की छाया किधर बन रही थी, अभी लेफ्ट में बन रही थी, तो लेफ्ट किधर है, उत्तर है, तो अमृत किसको फेस कर रहा है, नॉर्थ को फेस कर रहा है। सेम क्वेश्चन अगर सनसेट का होता है, यहाँ पे सनसेट होता तब तब कंडीशन अलग हो जाती है। तब कंडीशन ये होती है कि मैं अगर वेस्ट में हूँ, मैं इधर को हूँ, तो मेरा लेफ्ट ये है और मेरा राइट ये है, क्योंकि इधर को मेरा मुंह होता है, इस साइड को मैं देख रही होती हूँ, तो सूरज का भी लेफ्ट ये होगा और राइट होगा। तो उस कंडीशन में पोल कहाँ होता, इधर को होता। जबकि जब सनराइज हो रहा है तो तब पोल किधर है, इधर को नॉर्थ में, नॉर्थ डायरेक्शन में है। और अगर सनसेट की बात हो रही तो पोल किधर को होता, साउथ डायरेक्शन में, यानी अमृत का मुंह किधर को होता, साउथ में होगा। तो छाया का ये अगर क्वेश्चन बनता है, अगर शेडो वाला क्वेश्चन बनता है तो इसी टाइप का बनता है, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। वैसे जनरली शेडो के क्वेश्चन कम पूछे जाते हैं, बट आपको मिस कुछ नहीं करना है, क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। तो जितने टाइप के क्वेश्चन आपके बन सकते थे exam में वो मैंने दे दिए हैं आपको। बाकी आपको क्वेश्चन जहाँ से मिलते हैं आप अपने आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। किसी को कहीं पे दिक्कत होती है तो वो मुझे पर्सनली मैसेज करके पूछ सकता है। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। कल हम मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, good luck for your exam.